围已经接近，大家可以看到。
तो इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें दो टीचर्स को बात करते हुए दिखाया जाता है, जिसमें मिसेस पाल नेशनल कंपटीशन के रिजल्ट को देखकर हैरान थी, क्योंकि उसमें वेंग फर्स्ट पोजीशन पर था। इस पर दूसरे टीचर मिसेस पाल से पूछते हैं कि आप वेंग को पढ़ाती हो तो आपको क्या लगता है वो कैसा स्टूडेंट है? जिस पर मिसेस पाल बताती है कि वो अपनी ही सोच में डूबा रहता है और ज़्यादातर टाइम क्लास में खामोश रहता है, किसी से कुछ बात नहीं करता। आगे उन दोनों की बातों से हमें यह भी पता चलता है कि उनकी क्लास, जिसे क्लास 60 भी कहते हैं, उसका कंपटीशन क्लास 59 से, जो कि वही ग्रुप ऑफ स्टूडेंट होते हैं जिन्हें हमने पिछले एपिसोड में देखा था, यानी कि टेंग और उसके फ्रेंड्स। और हमें यह भी पता चलता है कि पिछले 100 सालों में इन दोनों क्लास के बीच 24 बार कंपटीशन हुआ, जिसमें से 23 बार क्लास 59 जीता और एक बार मैच ड्रॉ हुई थी, वो भी सिर्फ जू के अच्छे परफॉर्मेंस के कारण। तभी जू कहता है कि इस बार का कंपटीशन अलग होगा, कुछ ऐसा जो हम सोच भी नहीं सकते। जिसके बाद हमें एक रिपोर्टर दिखाई जाती है जो कि स्वॉर्ड कंपटीशन जिस जगह पर होने वाला है उसकी रिपोर्टिंग कर रही थी, जहां पर हम क्लास 59 के कुछ स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग करते हुए देखते हैं, जिसमें टेंग भी शामिल था। वो रिपोर्टर का ध्यान अपनी तरफ करने के लिए अपनी पावर का बेहतरीन यूज करता है। तभी रिपोर्टर उसका रिजल्ट नेशनल स्क्रीन पर प्ले करती है, जिसे देख टेंग खुद को ही चोट पहुंचा बैठता है, क्योंकि पिछले एपिसोड में गुओ ने उसका नाम चेंज करके फनी सा रख दिया था। आगे रिपोर्टर टेंग का इंटरव्यू लेती है, जिसमें टेंग क्लास 59 की काफी तारीफ करता है। वो लोग इस कंपटीशन को जीतने के लिए पिछले एक महीने से कड़ी मेहनत कर रहा है। साथ ही में वो क्लास 60 की काफी बुराई भी करता है, जिसे वेंग और उसके दोस्त टीवी पर देख रहे थे। तभी रिपोर्टर कहती है कि क्लास 60 का एक स्टूडेंट जिसका नाम वेंग है वो टॉप पोजीशन पर है, आप उसके बारे में क्या कहना चाहोगे? जिसे सुनते ही टेंग गुस्से से पीला हो जाता है और उसका ये रूप देखकर रिपोर्टर अपनी बात बदल देती है और टेंग भी बिना कुछ कहे वहां से चला जाता है। इस तरफ स्कूल में जू और टीचर मिलकर स्वॉर्ड कंपटीशन के लिए सुन, वेंग, गुओ और चेन को भेजने का डिसाइड करते हैं। लेकिन मिसेस पाल का यहाँ पर कहना था कि सुन के अलावा ग्रुप में कोई इतना खास नहीं है। तभी जू मिसेस पाल को रोमांटिक अंदाज में कहता है कि मुझे आप पर पूरा भरोसा है कि आप उन्हें कंपटीशन के लिए अच्छे से तैयार कर लोगी, जिसे सुनकर मिसेस पाल पिघल जाती है और मना नहीं कर पाती है। आगे मिसेस पाल कहती है कि कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए टीम में टोटल 5 मेंबर होने चाहिए, लेकिन हमारे पास सिर्फ 4 ही हैं। तभी जू उन्हें डॉग दिखाता है जो कि असल में जाइंट फ्रॉग था, जिसे देखकर मिसेस पाल हैरान रह जाती है क्योंकि वो लोग कंपटीशन में डॉग को नहीं भेज सकते। इस पर जू कहता है कि ऐसा कोई नियम नहीं कि एनिमल्स कंपटीशन में हिस्सा नहीं ले सकता, क्योंकि सालों पहले एक फॉक्स ने कंपटीशन में हिस्सा लिया था और वो लोग जीते भी थे।
लेकिन फिर भी जू मिसेस पाल के लिए डॉग को ह्यूमन में ट्रांसफ़र करने का शेल पड़ता है, जिससे वो ह्यूमन में बदल तो जाता है, लेकिन उसका मुँह अभी भी डॉग का था। इसके कारण वो किसी डेमन से कम नहीं लग रहा था, इसीलिए जू उसे वापस बदल देता है। आगे जू कहता है कि अगर डॉग ने पावर टेस्ट की तो उसका स्कोर आराम से पाँच हज़ार तो आएगा ही। साथ ही में वो डॉग को यह भी कहता है कि अगर इस बार हम कंपटीशन जीत गए तो मैं तुम्हें कैद से आज़ाद कर दूँगा, जिसे सुनकर डॉग की आँखें चमकने लगती हैं। और जब वो पावर टेस्ट करता है तो उसका स्कोर सच में पाँच हज़ार आता है। इस तरफ़ क्लास 59 के कुछ स्टूडेंट्स टैंक का मज़ाक उड़ाते हैं कि अब तो एक डॉग ने भी तुम्हें पीछे छोड़ दिया, जिसे देखकर टैंक को काफ़ी गुस्सा आता है। इधर स्कूल छूटने के बाद टीचर सुन, वेंग, गुवो, चेन और डॉग को वी चैट ग्रुप में ऐड करते हैं और बताते हैं कि तुम पाँचों को स्कूल की तरफ़ से नेशनल स्वॉर्ड कंपटीशन के लिए चुना गया है। साथ ही में ये भी कि अगले तीन दिनों में उन्हें स्पिरिचुअल स्वॉर्ड उन्हें दिखानी होगी, जिसे सुनकर सब लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। और जब चेन ये बात अपने डैड को बताता है, तब उसके डैड उसे अपनी खानदानी स्वॉर्ड देते हैं, जिसे लेते वक्त चेन काफ़ी इमोशनल होता है और लिटरली रोने लगता है, मानो उसने कोई जंग जीत ली हो। इसके बाद एक एक करके सब लोग अपनी स्पिरिचुअल स्वॉर्ड दिखाने लगते हैं। वहीं सुन की स्वॉर्ड देखकर सब लोग हैरान रह जाते हैं, यहाँ तक कि टीचर भी, क्योंकि वो काफ़ी रेयर होती हैं। तभी टीचर वेंग और डॉग को भी स्वॉर्ड दिखाने के लिए कहते हैं, जिस पर गुओ कहता है, डॉग के पास कैसे स्वॉर्ड हो सकती है? जिसे देखकर डॉग अपनी स्वॉर्ड दिखाता है। इतना ही नहीं, वो ग्रुप में इन लोगों के साथ चैटिंग भी कर रहा था। अब सब लोगों ने अपनी अपनी स्वॉर्ड दिखा दी थी, बचा था सिर्फ़ वेंग। सब लोग उसे अपनी स्वॉर्ड दिखाने के लिए कहते हैं। यहाँ पर वे लोग ये तक कहते हैं कि तुम्हारे पास स्वॉर्ड है भी या नहीं, लेकिन वेंग इन सब बातों का कोई रिप्लाई नहीं देता, क्योंकि वो नूडल्स खाने में बिज़ी था। वहीं उसका खाना हो जाने के बाद वो ग्रुप में बस यस लिखता है और कुछ नहीं। दूसरी तरफ़ हम टैंक को उसकी सीनियर से बात करते हुए देखते हैं। सीनियर पूछती है कि कंपटीशन की तैयारी कैसी चल रही है। इस पर टैंक जवाब देते हुए कहता है कि काफ़ी अच्छी। तभी सीनियर लिस्ट देखती है जिसमें सिर्फ़ चार ही मेंबर थे, जबकि पाँच मेंबर होने चाहिए थे। इस पर टैंक कहता है कि पांचवा मेंबर वो बंदा है जिसके साथ हम पहले भी काम कर चुके हैं। सीनियर ये सुनकर घबरा जाती है और कहती है कि उस बंदे को शामिल करके तुम्हें डर नहीं लग रहा? तो टैंक कहता है कि इस साल हमें किसी भी सूरत में क्लास सिक्सटी से हारना नहीं है, जिसे सुनकर सीनियर उस आदमी को शामिल करने के लिए मान जाती है। साथ ही में वो टैंक को कंपटीशन का फुल कंट्रोल देती है। वहीं जाते जाते टैंक कहता है कि मैं जीत के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। इस पर सीनियर कहती है कि उस आदमी के हमारे टीम में होने से हारने का सवाल ही नहीं उठता।
अगले सीन में हम टेंग की असिस्टेंट को एक गली के पास देखते हैं। वो बुफेंग को कंपटीशन के बारे में बताने आई थी। गाइस, दरअसल ये वही आदमी होता है जिसके बारे में टेंग अपनी सीनियर से बात कर रहा था। हम देखते हैं बुफेंग काफी स्ट्रोंग है और वो अकेले ही कई लोगों को मार गिराता है और इसी के कारण से टेंग उसे अपनी टीम में शामिल करना चाहता है ताकि वो वेंग को सबक सिखा सके। आगे बुफेंग पूछता है कि क्या काउंसिल को पता है कि मैं टीम में आने वाला हूँ। इस पर टेंग की असिस्टेंट हाँ में जवाब देती है और फिर बुफेंग भी स्वॉर्ड कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए मान जाता है। और इसी के साथ हमारा एपिसोड खत्म होता है। गाइज, अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लग रहा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।